Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे कानपुर यूनिवर्सिटी B.Ed 2nd semester में जो पेपर फोर्थ है आपका एनवायरनमेंट एजुकेशन, पर्यावरण शिक्षा, इसके सुपर 50 MCQs आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले पार्ट वन में हमने सुपर 50 MCQs डिस्कस कर लिए हैं, आज आपका ये पार्ट टू रहेगा। उस पार्ट वन को अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देख लीजिएगा। आज की क्लास देखने के बाद आपके पास 100 क्वेश्चंस का कलेक्शन हो जाएगा, यानी कि आपने 100 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। जितना आपको यहाँ से पढ़ाया जाएगा, जितना कंटेंट आपको पेड में दिया जाएगा, उससे बाहर आपका पेपर नहीं मिलने वाला है। तो चलिए एक से बढ़कर के एक बहुत ही सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन हम लोग डिस्कस करते हैं। एक एक क्वेश्चन को विधिवत समझते हुए चलेंगे। एंड uh, अगर आपने अभी तक हमारे पेड नोट्स नहीं लिए हैं तो जो नंबर आपको, ये जो नंबर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, जिसमें आपको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों तरीके से कंटेंट प्रोवाइड कराया जाता है। आइए समझते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो डियर फ्रेंड, विश्व जल दिवस आपका 22 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। Option A is the right one over here. पर्यावरण संरक्षण की आवश्यकता क्यों है? मतलब हम पर्यावरण का संरक्षण क्यों करें, पर्यावरण को क्यों बचाएं, उससे हमें क्या लाभ है, क्या उसकी आवश्यकता है? देखिएगा, प्राकृतिक संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग के लिए, अगर हम प्राकृतिक संसाधनों का विवेकपूर्ण तरीके से उपयोग करना चाहते हैं तो हमें पर्यावरण को बचाना होगा। पर्यावरण के जैविक और अजैविक घटकों के बीच अगर हमें संतुलन बना के रखना है, अगर प्रकृति का संतुलन बिगड़ेगा तो हमारा अस्तित्व, हमारा जीवन, सभी जीव खतरे में आ जाएंगे। तो अगर जैविक और अजैविक घटकों के बीच संतुलन बना करके रखना है तो हमें पर्यावरण को बचाना होगा। मनुष्य जो है वह पर्यावरण का एक अभिन्न अंग है, उसे पर्यावरण का महत्व समझाने के लिए भी हमें पर्यावरण का संरक्षण करना होगा, उसको बचाना होगा। ये सारी ही आवश्यकताएं यहाँ पे बहुत जरूरी हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी है आपका वो राइट हो जाता है। कन्वर्स, कंजर्वेशन किस भाषा से मिलकर के बना है? कंजर्वेशन जो आपका शब्द है यह लैटिन भाषा से मिलकर के बना है। कंजर्वेशन शब्द आपका लैटिन भाषा से मिलकर के बना है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो जाता है। सतत विकास के सिद्धांत हैं विश्वव्यापी समझ एवं गठबंधन का निर्माण करना। क्या यह सतत विकास का सिद्धांत है? लग तो रहा है। पृथ्वी की सहन क्षमता, प्राकृतिक सुंदरता, पृथ्वी की निर्वहन क्षमता का संरक्षण करना, ये सारे ही हमारे सतत विकास के सिद्धांत हैं। किसके? सतत विकास के सिद्धांत। देखिए, जो आपका B.Ed में पर्यावरण होता है इसका सिलेबस कुछ चेंज होता है। आप ये नहीं कि कोई भी पर्यावरण की किताब उठा करके पढ़ने लग जाओ, नहीं, इसमें आपका कुछ सिलेबस चेंज होता है B.Ed को लेकर के। तो B.Ed से रिलेटेड टॉपिक ही पढ़ें, B.Ed से रिलेटेड किताब ही पर्यावरण की पढ़िए। ये नहीं कोई भी किताब खरीद ली या, या आपने टेट सीटेट का पर्यावरण पढ़ना शुरू कर दिया, वो यहाँ पे काम नहीं आएगा। कुछ टॉपिक्स मैच करते हैं, कुछ अलग हैं। सतत विकास सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? सतत विकास सूचकांक 2021 में भारत का विकास 120वां स्थान है, 120वां स्थान है भारत का। सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का जो आयोजन था वह आपका जोहान्सबर्ग में किया गया। कहाँ किया गया? जोहान्सबर्ग में। ठीक है, option A is the right one over here. सतत विकास के संस्थागत आयाम में कौन सा सम्मिलित है? उद्योग सम्मिलित है, वित्तीय संसाधन, सतत शहर और समुदाय, या फिर ये सारे ही। सतत विकास के संस्थागत आयाम में आपका उद्योग भी शामिल है, आपका वित्तीय संसाधन भी शामिल है, सतत शहर और समुदाय भी शामिल हैं, इसलिए ऑप्शन यहाँ पे जो डी है आपका वो राइट हो जाता है। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। रियो सम्मेलन कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे, चौरानवे, छियानवे, पंचानवे। रियो सम्मेलन जो आपका है यह उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। अगर तारीख इसमें दे दे तो ध्यान रखेंगे आप, 3 जून उन्नीस सौ बानवे को रियो सम्मेलन हुआ था। आगे बढ़ते हैं। सतत विकास परिवर्तन की प्रक्रिया है जो रखे संसाधनों का दोहन, निवेश की दिशा, तकनीकी विकास की परिस्थितियां तथा संस्थागत परिवर्तन एवं भावी आवश्यकताओं एवं अपेक्षाओं की पूर्ति को संवर्धित करती है। यह कथन किसका है? यह जो आपका कथन है पर्यावरण विकास के लिए विश्व आयोग का स्टेटमेंट है। ये पर्यावरण विकास के लिए जो विश्व आयोग है उसका स्टेटमेंट है, आप याद रखेंगे। ये स्टेटमेंट आपसे एग्जाम में पूछ लेता है। पर्यावरण जागरूकता एवं पर्यावरण सचेतना उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाता है? तो इसमें जो आपका महत्वपूर्ण भूमिका रहती है वो मीडिया की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। किसकी? मीडिया की महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। Option B is the right one over here. पर्यावरण सूचना व्यवस्था केंद्र स्थापित कब किए गए थे? पर्यावरण सूचना व्यवस्था केंद्र आपके उन्नीस सौ बानवे में स्थापित किए गए थे। कब? उन्नीस सौ बानवे में पर्यावरण सूचना व्यवस्था केंद्र स्थापित किए गए थे। पर्यावरण के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति का विकास किसके द्वारा होता है?
कविताओं के माध्यम से, लोकगीत के माध्यम से, कहानी के माध्यम से, ये सारे ही। तो यहाँ पे पर्यावरण के प्रति जो सकारात्मक अभिवृत्ति का विकास होता है उसमें कविता का भी रोल होता है, लोकगीत, कहानी, ये सारे ही यहाँ पे आपके राइट ऑप्शन है, इसलिए option number D is the right one. मौसम संबंधी प्रत्येक जानकारी डैश किसके माध्यम से सूचना प्रसारण केंद्रों को प्राप्त होती है? मौसम संबंधी जो प्रत्येक जानकारी है वह आपकी उपग्रह के माध्यम से सूचना प्रसारण केंद्रों को प्राप्त होती है और सूचना प्रसारण केंद्र वो जानकारी हम तक पहुंचाते हैं। ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा, उपग्रह। क्या राइट हो जाएगा? उपग्रह। पर्यावरण चेतना जागृत करने में कौन भूमिका निभाता है? पर्यावरण चेतना जागृत करने में जो है रेडियो भी भूमिका निभाता है, आपकी पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से भी पर्यावरण के प्रति चेतना जागृत होती है, समाचार पत्र भी अच्छा रोल प्ले करते हैं, इसलिए ये सारे ही ऑप्शन आपके राइट हो जाते हैं। जब सारे ऑप्शन राइट होते हैं तो option number D is the right one. Stockholm सम्मेलन का आयोजन कब किया गया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जरूर जाएगा। 5 जून 1972 है, 1973 है, 5 जुलाई 1972 है। कौन इसमें राइट ऑप्शन आपका होगा? 5 जून 1972, 5 जून 1972 स्टॉकहोम सम्मेलन। Option A is the right one. Ozone दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर, 17 सितंबर, 15 अगस्त या फिर इनमें से कोई नहीं। ओजोन दिवस जो है यह आपका 16 सितंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 16 सितंबर। Option A is the right one. वैश्विक मुद्दा कौन सा है? तेल रिसाव, क्या ये वैश्विक मुद्दा है? ओजोन परत की कमी, क्या ये वैश्विक मुद्दा है? या जैव विविधता के नुकसान? तो यहाँ पर तो तेल रिसाव हो या ओजोन परत में कमी आ रही हो, जैव विविधता का नुकसान, ये सारे ही हमारे वैश्विक मुद्दे हैं डियर फ्रेंड। क्या ये सारे ही हमारे वैश्विक मुद्दे हैं? ऑप्शन डी जो है आपका राइट हो जाता है। UN decade on ecosystem restoration नामक पहल की अवधि कितनी है? इसका समय सीमा कितनी है इसकी? तो इसकी जो समय सीमा है वो वर्ष 2021 से लेकर के 2030 तक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जाएगा। 2021 से लेकर के 2030 तक है। UN decade on ecosystem restoration नामक पहल की अवधि 21 से 30 तक है, 2021 से 2030 तक है। भारत में प्लास्टिक प्रदूषण पर ध्यान देने के साथ विश्व पर्यावरण दिवस की मेजबानी कब की गई थी या मेजबानी कब की गई थी? तो ये आपकी 2018 में की गई थी। कब की गई थी? 2018 में की गई थी। ऑप्शन ए जो है आपका वो राइट हो जाता है। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व पर्यावरण दिवस 2021 की थीम क्या थी? जो विश्व पर्यावरण दिवस 2021 मनाया गया उसकी थीम क्या थी? तो पारिस्थितिकी तंत्र, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण। क्या थी उसकी थीम? पारिस्थितिकी तंत्र। क्या थी थीम? पारिस्थितिकी तंत्र। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। पहला विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला विश्व पर्यावरण दिवस जो है आपका वो मनाया गया था 5 जून 1974 में। कब मनाया गया था? 5 जून 1974 में पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये अगर जनरली पूछ ले कब मनाया जाता है तो ये आपका 5 जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जामा मस्जिद कहाँ है? जामा मस्जिद आपकी दिल्ली में है। जामा मस्जिद कहाँ है? दिल्ली में है, ध्यान रखिएगा। पर्यावरण जन चेतना दिवस कब मनाया जाता है? पर्यावरण जन चेतना दिवस आपका 22 अप्रैल को मनाया जाता है। पर्यावरण जन चेतना दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। एंड वृक्षारोपण अभियान कब आरंभ हुआ? 19 अगस्त 2021 को, 18 अगस्त 2021 को, 20 अगस्त 2021 को। वृक्षारोपण अभियान जो आरंभ हुआ आपका वह 19 अगस्त 2021 को आरंभ हुआ था। कब? 19 अगस्त 2021 को आरंभ हुआ था। गंगा वृक्षारोपण अभियान किस राज्य में आरंभ किया गया? उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, झारखंड या फिर इन सब जगह। तो गंगा वृक्षारोपण अभियान जो था डियर फ्रेंड, वह आपका चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे पश्चिम बंगाल हो, चाहे झारखंड हो, इन सभी जगह आरंभ किया गया था। ठीक है, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाता है। हवा महल किस राज्य में है? आपको पता होगा हवा महल आपका जयपुर में है। हवा महल कहाँ है? जयपुर में आपका हवा महल है। सामुदायिक कार्य कौन सा है? वृक्षारोपण करना क्या ये सामुदायिक कार्य है? जल संग्रहण करना, वाटर कलेक्शन, या रसायनों एवं कीटनाशकों का उपयोग करना, या फिर ये सारे ही। तो सामुदायिक कार्य इसमें आपके सारे ही आ जाते हैं। ऑप्शन डी जो है आपका वो राइट हो जाता है। प्रत्यक्ष अवलोकन का प्रकार कौन सा है? सामूहिक, समूह, विशिष्ट। क्या हो जाएगा? ये सभी सामूहिक, समूह, विशिष्ट, ये सभी प्रत्यक्ष अवलोकन के ही प्रकार हैं। प्रश्नावली प्रश्नों का एक व्यवस्थित संग्रह है जिसे आबादी के न्यादर्श को जिससे सूचनाएं ली जाती हैं प्रस्तुत किया जाता है। किसका कथन है? ये बार डेविस एवं जॉनसन का स्टेटमेंट है। किसका? बार डेविस एवं जॉनसन का स्टेटमेंट है। अनुसूची उन प्रश्नों के समुच्चय को नाम दिया है जिन्हें साक्षात्कारकर्ता किसी दूसरे व्यक्ति के आमने-सामने की स्थिति में पूछता और भरता है। ये किसका कथन है? ये आपका गुड एवं हॉट का है। गुड एवं हॉट का स्टेटमेंट है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है अभिवृत्ति मापी की विशेषता कौन सी है? एक बिंदु ही सम्मिलित होता है, अर्थवादी होता है, सरल एवं संक्षिप्त होता है, या फिर ये सभी। तो इसमें आपका ऑप्शन डी यहाँ भी आपका राइट हो जाएगा। और हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रत्यक्ष अवलोकन को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? छः, सात, आठ या फिर इनमें से कोई नहीं। प्रत्यक्ष अवलोकन को आपके छह भागों में वर्गीकृत किया गया है। आगे बढ़ते हैं। ऐसा अवलोकन जो किसी अवलौकिक द्वारा नहीं किया जाता है बल्कि दूसरों द्वारा दी गई जानकारी पर निर्भर करता है। यानी कि ऐसा अवलोकन, ऐसा ऑब्जर्वेशन जिसको किसी पर्टिकुलर व्यक्ति के द्वारा नहीं किया जाता बल्कि दूसरों के द्वारा जो जानकारी दी जाती है उसके बेस पे किया जाता है, इसको हम क्या कहते हैं? ये हमारा अप्रत्यक्ष अवलोकन कहलाता है। क्या कहलाता है? अप्रत्यक्ष अवलोकन कहलाता है। वर्ष 2020 के आंकड़ों के अनुसार कितनी पादप प्रजातियां दुर्लभ श्रेणी में हैं? 2020 के आंकड़ों के अनुसार कितनी ऐसी पादप प्रजातियां हैं जो दुर्लभ श्रेणी में आ गई हैं? 16,640 ऐसी पादप प्रजातियां हैं जो किसमें आ गई हैं? दुर्लभ श्रेणी में आ गई हैं। जंगल में आग किस मौसम में अधिकतर लगती है? तो जंगल में जो आग है वो अधिकतर आपकी अप्रैल जून में लगती है। कब? अप्रैल जून में, क्योंकि उसमें गर्मी होती है, है ना, और जो पत्ते वगैरह होते हैं, जो फालतू के झाड़ी वगैरह होती है कह सकते हैं, वो सब जल जाता है, थोड़ा साफ सफाई हो जाती है। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? गुजरात में है, बिहार में है, कर्नाटक में है, केरल में है। कहाँ है? तो जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है आपका, यह गुजरात में स्थित है। कहाँ है? गुजरात में है। सुंदरवन, सुंदरवन बांध परियोजना कहाँ स्थित है? सुंदरवन बांध परियोजना पश्चिम बंगाल में स्थित है। Option A is the right one. वर्तमान भारत में कितने पेड़ पौधों की प्रजातियां संकटग्रस्त संकटग्रस्त हैं, है ना, या दुर्लभ की श्रेणी में आ गई हैं? तो पेड़ पौधों की जो प्रजातियां हैं वो आपकी दो हज़ार तिरसठ ऐसे पेड़ पौधे हैं जिनकी जो प्रजातियां हैं वो संकटग्रस्त हैं। क्वेश्चन कहता है शिक्षक मनुष्य का निर्माता है। शिक्षक मनुष्य का निर्माता है, किसका कथन है ये? ये कथन आपका सर जॉन एडम का है। वो कहते हैं जो टीचर है वही मनुष्य का निर्माता है, शिक्षक मनुष्य का निर्माता है, सर जॉन एडम कहते हैं। शिक्षक की क्या भूमिका होती है? प्रभावशाली व्यक्तित्व, भविष्य का संरक्षक होता है, समाज की रीढ़ की हड्डी है। डियर फ्रेंड, जो टीचर होता है वह एक प्रभावशाली, उसका व्यक्तित्व बहुत ही प्रभावशाली होता है, वह भविष्य का संरक्षक है, समाज की रीढ़ की हड्डी है। ये सारी ही विशेषताएं एक टीचर की होती हैं। ऑप्शन डी आपका राइट हो जाता है। शिक्षक वास्तविक रूप से राष्ट्र के भाग्य निर्माता हैं, ये बात कहने वाले हुमायूं कबीर हैं। कौन? हुमायूं कबीर कहते हैं शिक्षक वास्तविक रूप से राष्ट्र के भाग्य निर्माता हैं, देश के भाग्य निर्माता हैं।
पर्यावरण संचेतना में किस पक्ष को महत्व दिया जाता है? भावात्मक, संज्ञानात्मक, दोनों, कोई नहीं। पर्यावरण संचेतना में भावात्मक पक्ष को महत्व दिया जाता है। किसको? भावात्मक। ठीक है, option A is the right one. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पर्यावरण के बोध का स्रोत सर्वप्रथम हमें कहाँ के साहित्य से प्राप्त होता है? यूनानी साहित्य से, यूरोपीय साहित्य से, चीनी साहित्य से या फिर भारतीय साहित्य से? ये हमें यूनानी साहित्य से प्राप्त होता है। पर्यावरण के ज्ञान का जो सोर्स है, जो स्रोत है, वो हमें कहाँ से सर्वप्रथम की अगर बात करें तो हमें यूनानी साहित्य से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन कहता है पर्यावरण शिक्षा के लक्ष्य एवं उद्देश्य के निर्धारण का प्रारंभ कब हुआ था? ये वर्ष 1975 में हुआ था। कब? वर्ष 1975 में हुआ था। कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है? प्रवाल भित्ति, वेटलैंड, खेत या फिर नदी। ये है आपका खेत आ जाएगा इसमें। Option C is the right one. बढ़ते हैं, हरे पौधों की पारिस्थितिकी को पारिस्थितिकी में क्या कहते हैं? हरे पौधों को पारिस्थितिकी में क्या कहते हैं? तो इनको उत्पादक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उत्पादक कहते हैं। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? W H O World Health Organization की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। आगे बढ़ते हैं, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम आपका 1981, 1976, 1986, 1982। डियर फ्रेंड आपको बताते चलें, लास्ट क्वेश्चन है एंड क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। एग्जाम आपका बिल्कुल डेफिनेटली जून के लास्ट वीक में, यानी 21 जून के बाद किसी भी डेट से आपका एग्जाम, 20 जून के बाद किसी भी डेट से आपका एग्जाम शुरू हो सकता है। टाइम आपके पास नहीं है, ऑब्जेक्टिव कंटेंट आपके पास नहीं है, फटाफट से इस नंबर पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज कीजिए, नोट्स ले लीजिए, नोट्स की इंफॉर्मेशन ले लीजिए एंड फटाफट पढ़ाई शुरू कर दीजिएगा। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी। सॉरी सॉरी क्वेश्चन तो रह गया। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? ये आपका वर्ष 1986 में पारित हुआ था। ठीक है, फटाफट मैसेज करके नोट्स की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। Thank you so much.